कहानी, ईमानदारी का फल। एक गाँव में रामू नाम का एक किसान रहता था। वह मेहनती और ईमानदार व्यक्ति था। एक दिन खेत में काम करते समय उसे एक सौ रुपए का नोट मिला। रामू ने सोचा कि यह किसी के काम का होगा, इसलिए उसने उसे अपने पास रख लिया। वह गाँव के लोगों से पूछता रहा कि क्या किसी ने नोट खोया है, लेकिन कोई भी नहीं बोला। रामू ने फिर तय किया कि वह इस पैसे का इस्तेमाल दूसरों की मदद के लिए करेगा। उसने उस पैसे से गाँव के बच्चों के लिए किताबें खरीदी। कुछ दिन बाद गाँव में एक बड़ा त्योहार आया। सभी लोग खुश थे, लेकिन रामू ने ख्याल रखा कि उसके द्वारा खरीदी गई किताबें बच्चों के लिए खास हों। जब बच्चों ने किताबें पाईं, तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। इसी बीच नोट का असली मालिक, जो एक व्यापारी था, रामू की ईमानदारी के बारे में सुनकर उसके पास आया। व्यापारी ने रामू को धन्यवाद दिया और उसे पाँच सौ रुपये इनाम में दिए। इस प्रकार रामू की ईमानदारी ने उसे दो मिले, एक सच्चा दोस्त और आर्थिक मदद। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि ईमानदारी का फल हमेशा मीठा होता है। समाप्त।